आगरा के कोठी मीना वजार मैदान पर 11 और 12 अप्रेल को भवे मेला जै जुलेलाल मेला कमेटी द्वारा लगाया जाना है कितनी भवेता होगी इस मेले की इस समय पूरी कमेटी के लोग मौजूद है जो सूत धारे कारिकरम के हैमंद भोजवानी मेरे साथ में है हैमंजी कितना भवे कारिकरम होगा इस वार कारिकरम जो होने जा रहा है सिंदी सेंटरल पंचायत के अंतरगत जै जुलेलाल मिला कमेटी द्वारा विशाल एक राष्ट्री अस्तर का मेला कोठी मीना बजार में किया जा रहा है इस मेले में देव लोग वैशनो देवी गुफा जुले और एक सिंदू सब्यता का भवन हमने बनाया है जिसमें सिंदी समाज के संत सिंदू संस्कृति के इस्थल हमारे सिंदू जो गायक कवी ऐसे विभूतियों को भी उसमें हमने इस्थान दिया है जो आज की युवा पीड़ी ये जान सके के सिंदी कल्चर सिंदी संस्कृति क्या है ऐसे ही जुले लाल जी का भवन भी दिया है विशाल जहाकिया दिये हैं और मनुरंजन के कई इस्थान दिये हैं इसके अलावा एक कारकरम हो रहा है जिसमें बॉंबे से कोटा से बरतपूर से कलाकार आ रहे हैं जो सिंदी कल्चर के बारे में गीत संगीत से एक समाज को प्रणा देने का जो सोंग होंगे वो गीत होंगे कोविड को देखते हुए कितना कुछ जो विवस्थाएं की गई है क्योंकि कोविड का दौर चल रहा है पिछले वर्स भी कारिकरम नहीं हो पाई थे इस वर्स जो भविदा आप दे रहे हैं तो कोविड का कितना ख्यार रखेंगे इसमें कोविड के लिए हमने बहुत विशेस रूप से हमने विवस्थाएं करी है कोविड के लिए हमने पूरे मैदान के अंदर करीबन शे जगों पे हमने सेनेटराइज मशिन लगी है लेकिन उससे पहले जैसे ही जो व्यक्ति उसको एंटरी करेगा सबसे पहले उसको बना दी है और लोगों में एनाउंस भी कर दिया है कि बिना मास के जो है कोई फिर्वेश नहीं दिया जाएगा तो इससे जो है पूरा जागुपता हमारे समाज के अंदर जो पहला होनी चाहिए कोविट के लिए वो हमने पूरी तरह से उसकी विवस्ता हमने कर लिए है है, मची क्या लगता है जो सिंदी समाज का कारिकरम है आव दावा किया जा रहा है कि bunun देश में कुई दो रहाए नहीं है राश्टी एस्तर का ये मिला जो होने जा रहा है दो दिवसी ये मिला है 11 और 12 और जुलेलाज जी की असीम किरपा है आप देख रहे हैं जिस तरीके लोकडाण और इसका जो कोविट का चल रहा है लेकिन आगरा पे इस देवत्तादें जो हमारे उपर किरपा की है उसको देख करते हुए कोविट का पालन करते हुए मास्क लगाते हुए सेनिटाइजर के कई मशीने लगाई हैं साथी साथ इसमें जो विभूतियां है जो समाज की विभूतियां उनका हम सम्मान कर रहे हैं पूरा चार बे जैसे कल उद्गाटन होगा गया तारीक को विभूतियों का है उद्गाटन के उनका सम्मान है साथी साथ हम इस मेले को कितना और आकरसत कर सकते हैं तीन तारीक से लेकर हम डेला डाले हुए वहाँ पे मीनावैर फिल्ट में ना दूब देख रहे हैं ना शाहो देख रहे हैं और उपर वाले ने बड़ी किरपा किये कि सब चीजें होगी और कितना उत्सक है समाज कितना उत्षा है समाज मेरे साथ में और भी है नाम ँあー नाव संदी सेंट्रिल। चार्टका में अर्जेक्शन कितने उत्सक हैं कितना उत्सा दिखाई दे रहा है इस कारिकरम को लिए सर्वा समाज में बहुत ही उसाव है पहले हम जुलेलाल जन्ती की सवारिया निकालते जी इस साल करोना की वज़े से थोड़ी चेंजिंग की है हमनी इसको मेले का रूप द प्रोड़ाम होने जा रहा है और जुलेलाल से में प्रात्ना करता हूं इस मेले को कामयाप करें और अपनी आशिरोध बनाए रखें गाइडलाइन का किसतरी के से करेंगे क्योंकि सासन पर सासन सख्ता भी है कोविट को लेकर किस तरीके से पूरा गाइडलाइन को फॉलो कि गाइडलाइन का पूरा फॉलो किया जाएगा जो भी सरकारी गाइडलाइन ने उसका पालन करते हुए मेलों को मनाया जाएगा और पूरा विवस्ता करी गई है मास्क की सैनिटाइजर की और दूरी बना के पबलिक को अंदर करा जाएगा और पूरी गाइडलाइन का पालन कि बहुत उस्था है और आप उस्था सुयम देख रहे हैं इस्तल पे देखिए उस्था कितने कार Commissioner काम कर रहे हैं और पूरे जनपत की जितनी हैं उसका हम लोग पालन करेंगे सेनेटाइजार मास्ट दोगज की दूरी बहुत है जरूरी यह मेरा निवेदर है जनपदवासियों से कि जो भी मेले में आएं मास्ट पहन करके आएं और दोगज की दूरी का पालन करें सरकारी गाइडलाइन को फॉलो करते हुए इस कारिकरम को इस मेले को बनाने का काम करेंगे सिंधी समाज के निरे साथ में जो सम्माज व्यक्तितों है जितेंद्र त्रिलोकानी क्या कुछ कहना चाहेंगे कितने उत्सा हैं समाज पूरा इस कारिकरम को लेकर क्योंकि आपके सु सिंदू घाटी सब्वेता सबसे प्राचीन सब्वेता नहीं और उसके किस प्रकार दर्शन हो और किस प्रकार हम आने वाली पीडियों को दर्शन करा सकें और मेले के अंदर हमारा मकसद भी यही है कि बारी बारी से लोग आएं डिस्टेंसिंग कर रखते हुए दूरी बनाते हुए वो दर्शन भी करें सादू संतों के बगवाँ जूले लाजी के दर्शन भी करें सिंदी खानपान, सिंदी पेनावा, सिंदी संस्किती, सिंदी गाने बजाने जो प्राचीनतम चीजें रही हैं वो हम आने वाली पीडियों को दिखाएं वही मकसद हमारा है, कोरोना काल के अंतक्यत हम लोगों ने थोड़ा सा उनकी साफ़धनी को ध्यान में रखते हुए इस आयोजन किया गया है और मुझे लगता है कि इतना उत्सा है पूरे सिंदी समाज के अंदर, हम लोग बस इसी में हैं कि वो लोग दो दिवसी ऐसी रखा है कि बारी बारी से वो लोग आएं ताकि एक साथ बीड़ इखटा ना हो और वो बारी बारी से दर्शन करके और जो हम मेले में जो चीज दिखाना चाहते हैं उसका वो लाब लें तो बड़ी उच्छुकता है सिंदी समाज में. उस सिंदी समाज दो दिवसी मेले के लिए आकर उसका लाब लें और जो हम लोग चाहते हैं जूला जियन्ती बड़े बावन पर हम लोग बड़ी श्रता के साथ बनाते हैं में क्योंकि पहला कारेक्रम कोबिट की दोर में भविक आरेक्रम रास्टी यह करने जा रहा है जिस में हर्सक्राइव kे क्योंकि सिंदौ सब्यदा से भी परचायाновका किराइंगे पूरा सिंदी समाज कई न कई इस कारिक्रम को लेकर उत्साहित दिखाई दे रहा है उम्मीद यही करेंगे कि कोविट के दौर को देखते हुए सब सुरक्षित और जो दोगज की दूरी सैनेटाइजर वगेरा सारी चीजें रखते हुए इस कारिक्रम में आएंगे और सिर्कत केमरी की पीछे आरेन भगेल मैं करतार सिंग भगेल अर्थ